ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है postnatalcare या pnc. क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, जहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। तो शुरू करते हैं हमारा preventive medicine in obstetric paediatrics and geriatrics वाले चैप्टर का अगला topic, that is postnatalcare या इन जनरल जो हम कहते हैं pnc. ठीक, तो भाई pnc का मतलब क्या होता है? pnc का मतलब होता है मदर जो कि अभी डिलीवरी जिसने की है और उसका जो न्यूबॉर्न है, जो बच्चा है, आफ्टर डिलीवरी इन दोनों का ख्याल रखना, इसको कहते हैं postnatalcare या दूसरा नाम भी है पोस्टपार्टल केयर। ठीक, तो pnc या postnatalcare का मतलब क्या होता है? डिलीवरी के बाद माँ और बच्चे दोनों का ख्याल रखना। इनफैक्ट इस, इन दोनों फील्ड को अगर मिला लो तो उसको कहते हैं पेरिनेटोलॉजी। ओके, तो ये शब्द याद रखने हैं आपको, पोस्टपार्टल केयर और पेरिनेटोलॉजी। ठीक, अब ना जो postnatalcare है इसमें दो कंपोनेंट्स होते हैं, एक तो है हमारा केयर ऑफ द मदर और जब हम आगे जाएंगे तो हमको मिलेगा केयर ऑफ द चाइल्ड। तो ये दोनों ही कंपोनेंट हमको याद रखने हैं, केयर ऑफ द मदर वाला और केयर ऑफ द चाइल्ड वाला। तो सबसे पहले शुरू करते हैं केयर ऑफ द मदर में, postnatalcare में मदर की केयर के चक्कर में आपको क्या-क्या चीज़ें करनी है। पहली चीज़ आपको पता होना चाहिए कि ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, आपके मुख्य उद्देश्य क्या हैं जब आप postnatalcare दे रहे हो तब। कॉम्प्लिकेशंस को प्रिवेंट करना। याद रखना कि पोस्टपार्टल पीरियड में बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, हम आगे देखेंगे भी, मुख्यतः सेप्सिस, सेकेंडरी हेमरेज, इन सारी चीज़ों को प्रिवेंट करना है आपको। उसके अलावा rapid restoration of mother's health करना। भाई अब प्रेग्नेंट लेडी थी, बहुत सारे फिजियोलॉजिकल चेंजेस हुए थे उसके अंदर, तो वापस से वो उसकी हेल्थ नॉर्मल हो जाए उसके लिए आपको ख्याल रखना है उसका, जिससे कि रैपिड रिस्टोरेशन ऑफ हेल्थ हो सके। उसके बाद भाई साहब ब्रेस्ट फीडिंग की एडिक्वेट ब्रेस्ट फीडिंग दी जा रही है कि नहीं, इसको भी आपको चेक करना है। एडिक्वेट ब्रेस्ट फीडिंग में मुख्यतः जो होता है ना, आपको याद रखना है कि भैया एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग करा रही है कि नहीं। एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग का मतलब क्या होता है कि पहले छः महीने तक सिर्फ ब्रेस्ट मिल्क देना है, बाकी कुछ भी नहीं देना है। और आपको ये भी ख्याल रखना है कि डिलीवरी के बाद जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी ब्रेस्ट फीडिंग शुरू हो जाए। तो ये दोनों चीज़ों का आपको ख्याल रखना है कि ब्रेस्ट फीडिंग जितनी जल्दी हो सके शुरू हो जाए, एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग छः महीने तक करा रहे हैं कि नहीं, और वीनिंग भी करा रहे हैं तो छः महीने के बाद करा रहे हैं। वीनिंग क्या होता है ये भी हम आगे देखेंगे।
उसके बाद हमको फैमिली प्लानिंग सर्विसेज भी प्रोवाइड करनी है। अब भाई साहब बंदी को बच्चा तो हो गया, अब दूसरा बच्चा कितने दिनों में, कितने समय में, तो अभी जो पॉलिसी चल रही है इंडिया में उसके हिसाब से दो से तीन साल का गैप दो बच्चों के बीच में होना चाहिए। तो दो बच्चों के बीच में एटलीस्ट दो से तीन साल का गैप होना चाहिए। और इसीलिए डिलीवरी के बाद आपको उसको काउंसिल करना है, उसको बताना है कि भाई ये ये कॉन्ट्रासेप्टिव सर्विसेज आप यूज़ कर सकते हो या फैमिली प्लानिंग सर्विसेज आप यूज़ कर सकते हो। कौन सी करेंगे कौन सी नहीं करेंगे ये भी हम अभी आगे देखेंगे। उसके बाद हेल्थ एजुकेशन प्रोवाइड करना है माँ को भी और फैमिली को भी कि भाई कौन कौन सा न्यूट्रिशनल प्रोडक्ट खाने हैं, कितनी कैलोरीज, कितनी एक्स्ट्रा कैलोरीज चाहिए एक लैक्टेटिंग मदर्स को, ये सब भी जानकारी देना है माँ को भी और उसके परिवार वालों को भी। कितनी एक्स्ट्रा कैलोरीज देना ये भी हम अगली स्लाइड्स में देखेंगे। तो ऑब्जेक्टिव आपको समझ में आ गए, कॉम्प्लिकेशन से बचाना है, रैपिड रिस्टोरेशन ऑफ हेल्थ करना है, ब्रेस्ट फीडिंग ढंग से करानी है, फैमिली प्लानिंग सर्विसेज के बारे में जानकारी देनी है और हेल्थ एजुकेशन कराना है। तो ये तो हो गए आपके मेन ऑब्जेक्टिव्स postnatalcare के। अब आता है कि पोस्टनेटल सर्विसेज में क्या-क्या चीज़ें आप करोगे। तो सबसे पहली चीज़ जैसे हमने एएनसी में किया था वैसे pnc में भी करेंगे कि पोस्टनेटल विजिट्स करती हैं आशा और एएनएम। उसके अलावा पोस्टनेटल एग्जामिनेशन कराए जाते हैं, उसके अलावा पोस्टनेटल एक्सरसाइजेस के बारे में बताया जाता है, एडिशनल कैलोरी रिक्वायरमेंट कितनी है ये जानकारी दी जाती है और उसको एडिशनल कैलोरीज दी जाती हैं, आयरन फोलिक एसिड सप्लीमेंटेशन कराया जाता है और फैमिली प्लानिंग में भी कौन सी सही फैमिली प्लानिंग या कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड है ये बताई जाती है लैक्टेटिंग मदर को। ठीक, तो अगर हम बात करें पोस्टनेटल विजिट्स की, अब याद रखना ये पोस्टनेटल विजिट्स पे ना अलग से वेरी शॉर्ट नोट आ जाता है कि पोस्टनेटल विजिट एक आशा कितनी करेगी, आ, अगर होम डिलीवरी हुई है, इंस्टीट्यूशन डिलीवरी हुई है या सिजेरियन सेक्शन हुआ है, ये हम देखेंगे। ठीक, तो पोस्टनेटल विजिट्स कौन-कौन करेगा, तो भैया A N M that is auxiliary nurse midwife करेगी और ASHA that is accredited social health activist, ये दोनों ही करेंगी। ठीक है, अब ए एन एम जो होती है ना मुख्यतः उसके अंडर में सब सेंटर या सब हेल्थ सेंटर होता है। तो जो ये सब सेंटर या सब हेल्थ सेंटर होता है कितनी पॉपुलेशन में होता है, करीब तीन हज़ार से पाँच हज़ार की पॉपुलेशन में होता है। तो इतनी पॉपुलेशन में जितनी भी, अ, जो लैक्टेटिंग मदर्स हैं जिनकी डिलीवरी हो चुकी है उन मदर्स के घर पे जाके ये विज़िट करेगी। कितनी, तो एटलीस्ट तीन विज़िट तो इसको करनी है ए एन एम को।
डिलीवरी के बाद। ठीक, अब आती है आशा की बारी। तो मुख्य जिम्मेदारी तो भाई साहब इसकी होती है कि जो आशा होती है ना, आशा कितनी पॉपुलेशन में एक होती है, हम health care of the community वाले चैप्टर में पढ़ चुके हैं कि एक आशा जो होती है मुख्यतः एक विलेज में एक आशा तो होती है, यानी कि हज़ार, लगभग हज़ार की पॉपुलेशन में एक आशा तो होती है। तो ये हज़ार की पॉपुलेशन में जितनी भी लैक्टेटिंग मदर्स हैं जिनके पास छोटू सा बच्चा है, उनको जाके ये विज़िट करेगी, होम विजिट। अब होम विजिट कितनी करेगी, इट ऑल डिपेंड्स कि होम डिलीवरी है कि इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी है। अब इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी में भी नॉर्मल डिलीवरी है कि सिजेरियन सेक्शन से डिलीवरी हुई है, इस पे डिपेंड करेगा कि आशा कितनी विजिट करेगी। ठीक, तो आशा अगर होम डिलीवरी हुई है तो आशा एटलीस्ट सात विजिट तो आशा को करनी है, सात बार घर पे जाके जांच करनी है कि माँ और बच्चा, जच्चा बच्चा ठीक है कि नहीं। तो ये सात विजिट कौन-कौन से दिन में रहेंगी? पहले दिन, तीसरे दिन, सातवें दिन, फिर चौदहवें दिन, इक्कीसवें दिन, अट्ठाईसवें दिन, फिर बयालीसवें दिन। ठीक है, इसको याद कैसे करेंगे? तो भैया देखो, आ, पहला हफ्ता जो है, फर्स्ट वीक जो है ना, उसमें तुम देखो तो तीन बार गई है, पहले दिन, तीसरे दिन और सातवें दिन। उसके बाद एक महीने तक का जब बच्चा हो जाएगा, दैट इज़ अट्ठाईस दिन तक में कब गई? देखो सात दिन में तो गई थी, उसके बाद हर हफ्ते चौदहवें दिन गई, इक्कीसवें दिन गई और अट्ठाईसवें दिन गई। मतलब पहले हफ्ते में तीन बार गई, हफ्ते में तीन बार गई, और उसके बाद पहले महीने की बात करें तो हर हफ्ते गई, चौदहवें दिन गई, इक्कीसवें दिन गई, अट्ठाईसवें दिन गई। उसके बाद ना चौदह दिन छोड़ के यानी कि बयालीसवें दिन गई। बयालीसवें दिन का मतलब क्या होता है, ये कौन सा है बयालीसवां दिन बहुत इंपॉर्टेंट है, फोर्टी टू डेज यानी कि सिक्स वीक, यानी कि प्यूपरल पीरियड होता है ये, प्यूप्रियम जिसको कहते हैं ना, ऑप्स में एक अलग चैप्टर है आपको, प्यूप्रियम या प्यूपरल पीरियड। ये प्यूपरल पीरियड क्या होता है, ये करीब 42 डेज़ का होता है, जिसमें कि इन्वॉल्यूशन ऑफ यूट्रस हो जाता है, यानी कि यूट्रस अपने नॉर्मल साइज पे आ जाता है। उसके अलावा जो फिजियोलॉजिकल चेंजेस हुए थे प्रेग्नेंट लेडी में, वो सारे नॉर्मल लेडी तक में आ जाते हैं। तो इस ये समय होता है कि जब एनाटॉमिकल और फिजियोलॉजिकल चेंजेस जो हुए थे वो वापस नॉर्मल में आ जाएं प्रेग्नेंट लेडी को। तो हमको ये दिन याद रखने हैं होम विजिट्स के, कौन-कौन से हैं। तो पहले हफ्ते में तो तीन बार, एक, तीन और सात। उसके बाद हर हफ्ते जाना है जब तक बच्चा एक महीने का नहीं हो जाता, यानी चौदहवें दिन, उसके बाद इक्कीसवें दिन, उसके बाद अट्ठाईसवें दिन। यहाँ पे एक महीने का बच्चा हो गया है और यहाँ पे एक हफ्ते का बच्चा हो गया था। अब अट्ठाईसवें दिन के बाद सीधा कब जाना है, जब प्यूपरल पीरियड ख़त्म होता है, यानी कि फोर्टी सेकेंड डे। तो याद रखना यहाँ पे थर्टी फाइव नहीं है, क्योंकि यहाँ पे आपको दो हफ्ते का गैप है, यानी कि फोर्टीन डेज का गैप है। याद रहेगा? एक बार फिर से बोल रहा हूँ, होम डिलीवरी में एक पहले दिन, तीसरे दिन और सातवें दिन यहाँ पे बच्चा एक हफ्ते का हो गया। उसके बाद हर हफ्ते जाना है चौदहवें दिन, उसके बाद इक्कीसवें दिन, उसके बाद अट्ठाईसवें दिन यहाँ पे बच्चा एक महीने का हो गया है। उसके बाद सीधा जब प्यूप्रियम ख़त्म होता है, यानी कि फोर्टी सेकेंड डे पे यहाँ पे प्यूप्रियल पीरियड, यहाँ पे याद रखना कि यहाँ दो हफ्ते का गैप है, thirty five, thirty fifth day नहीं है, ठीक। तो ये तो हो गया होम डिलीवरी के बाद। अब अगर इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी होती है तो एक, एक क्राइटेरिया याद रखना कि इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी में हम क्या करते हैं, अगर नॉर्मल डिलीवरी है ना तो हम कम से कम 48 घंटे तो उसको सुपरविजन में रखते हैं, उसी के बाद घर जाने देते हैं, यानी कम से कम दो दिन तो हमको उसको अस्पताल में रखना है। ये हम इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी की बात कर रहे हैं, नॉर्मल डिलीवरी में। अब अगर वहीं सिजेरियन सेक्शन हुआ है, that is L S C S, यानी कि लोअर सेगमेंट सिजेरियन सेक्शन, तो हमारा काम रहता है कि भाई 72 आवर्स यानी कि करीब तीन से पाँच दिन तक उसको हमको अंडर सुपरविजन रखना है अगर सिजेरियन सेक्शन हुआ है। तो अगर इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी हुई है तो भैया ये डे वन तो कट ही जाएगा ना, क्योंकि पहले दिन तो वो अस्पताल में ही रहेगी पहले दो दिन, तो फर्स्ट दिन तो होम डिलीव होम विजिट करनी नहीं है आशा को, तो ये जो सात विजिट है उसमें से पहली कट हो जाएगी, तो कितनी बची, छः विजिट। अब अगर लोअर सेगमेंट सिजेरियन सेक्शन या कहना चाहिए अगर इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी में भी सिजेरियन सेक्शन हुआ है ना, तो पहले दिन भी नहीं, क्योंकि पहले दिन भी वो अस्पताल में भर्ती रहेगी, और तीसरे दिन भी नहीं, क्योंकि तीसरे दिन भी अस्पताल में भर्ती रहेगी। तो कितनी विजिट बची, पाँच। तो पाँच विजिट करेगी आशा, समझ गए। तो होम डिलीवरी में सात विजिट, इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी में भी अगर नॉर्मल डिलीवरी है तो छः विजिट और सिजेरियन सेक्शन है तो पाँच विजिट, समझ गए। ये याद रखना वाइवा के लिए, एमसीक्यू के लिए और थ्योरी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आशा की होम विजिट कितनी होनी चाहिए, ठीक। अब तो ये तो हो गई भैया पोस्ट नेटल विजिट की एएनएम तीन विजिट करेगी, आशा लगभग सात विजिट करेगी। अब आती है पोस्ट नेटल एग्जामिनेशन में कि आपके पास आ गया है बच्चा या अस्पताल में भर्ती है बच्चा, तो कितनी बार एग्जामिनेशन करना है या हेल्थ चेकअप्स करने हैं। तो पहले तीन दिन तो आपको दिन में दो बार जाके चेक करना है बच्चे को, माँ को। उसके बाद एटलीस्ट जब तक बच्चे का अम्बिलिकल कॉर्ड ड्रॉप नहीं होता तब तक दिन में एक बार तो एग्जामिनेशन करना है, माँ और बच्चे दोनों का ही करना है। उसके बाद कब करना है, सीधा फोर्टी सेकेंड डे या फोर्टी सेकेंड डे को दूसरी चीज़ क्या कहते हैं, सिक्स्थ वीक में, at the end of six week हमको एक बार और जाके माँ की जांच करनी है। छः हफ्ते क्यों बोले कि भैया इन्वॉल्यूशन ऑफ यूट्रस हो गया कि नहीं। इन्वॉल्यूशन ऑफ यूट्रस का मतलब होता है कि जो इतना बड़ा यूट्रस हो गया था ना, बच्चा था उसके अंदर, उसके बाद बाहर निकला, वापस अपने नॉर्मल साइज में यूट्रस आ गया है कि नहीं, ये हमको चेक करना है। इसीलिए छठवें वीक के अंत में यानी कि फोर्टी सेकेंड डे पे हम जाके जांच करते हैं माँ की कि भैया यूट्रस वापस अपने नॉर्मल साइज पे आ गया है कि नहीं। ठीक है, तो हेल्थ चेकअप में क्या याद रखना है कि पहले तीन दिन तक दिन में दो बार, उसके बाद जब तक अम्बिलिकल कॉर्ड ड्रॉप नहीं हो जाती बच्चे की तो पर डे हमको करना है। उसके बाद हमको सिक्स्थ वीक या फोर्टी सेकेंड डे पे जाके चेक करना है कि भैया इन्वॉल्यूशन ऑफ यूट्रस हो गया है कि नहीं। तो ये तो हो गया हेल्थ चेकअप की बात। उसके अलावा आपको पोस्टनेटल एग्जामिनेशन में रेगुलर हीमोग्लोबिन एग्जामिनेशन करते रहना है। जब भी pnc विजिट हो तब आपको हीमोग्लोबिन एग्जामिनेशन करना ही है। ठीक है, तो ये हो गया आपका pnc सर्विसेज में second, that is postnatal examination. अब आती हैं पोस्टनेटल एक्सरसाइजेज। पोस्टनेटल एक्सरसाइजेज में ऐसा नहीं कि भैया बच्चा बाहर निकल गया तो एब्स कराने लगे, प्लैंक्स कराने लगे, नहीं भैया, हमको नॉर्मल एक्सरसाइज करानी है। उसमें सिंपल हाउस होल्ड वर्क ही काफ़ी है। और ये हम क्यों कराते हैं, जिससे कि जो एब्डोमिनल मसल्स और pelvic muscles during pregnancy and during delivery खूब सारी स्ट्रेच हो गई थी ना, वो वापस नॉर्मल साइज पे आ जाएं। उसके लिए हम उसको एक्सरसाइज करने को बोलते हैं पोस्टनेटल एक्सरसाइज। और उसमें भी सबसे अच्छी चीज़ है कि घर का छोटा-मोटा काम करते रहो, काफ़ी है। ठीक, तो ये हो गई आपकी पोस्टनेटल एक्सरसाइजेस। अब बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आती है, that is additional calorie requirement एक लैक्टेटिंग मदर में कितनी होती है। यानी कि अगर माँ बच्चे को दूध पिला रही है तब कितनी एक्स्ट्रा कैलोरीज आपको देनी है बंदी की डाइट में। तो पहले छः महीने में 600 किलो कैलोरी पर डे ज़्यादा देनी है, नॉर्मल जितनी देते हैं उसमें ऐड ऑन 600 किलो कैलोरी और देनी है। और फिर अगले 6 से 12 महीने में 520 किलो कैलोरी पर डे। अब ये फ़र्क क्यों है? देखो, पहले छः महीने में जब डिलीवरी हो गई उसके बाद पहले छः महीने में तो आप 600 kilo calorie per day extra दे रहे हो, लेकिन उसके बाद वाले छः महीने में आप बस 520 किलो कैलोरी पर डे दे रहे हो। ऐसा क्यों?
याद रखना, एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग जब हम कराते हैं वो कब तक कराते हैं? पहले छः महीने में कराते हैं। तो पहले छः महीने में क्योंकि सिर्फ माँ के दूध पे निर्भर है बच्चा, इसीलिए माँ को ज़्यादा कैलोरीज लेनी है, इसलिए 600 kilo calorie per day extra लेनी है। जबकि जब छः महीने का हो गया है तो छः महीने के बाद बच्चे को आपने क्या करा दी? वीनिंग करा दी, यानी माँ के दूध के अलावा भी आप चीज़ें देने लगे हो, तो अब माँ थोड़ी कम कैलोरी खा सकती है, यानी कि एक्स्ट्रा के नाम पे 520 किलो कैलोरी खाएगी, ना कि 600। ऐसे आप याद कर सकते हो। दूसरी चीज़ जो मैं याद करता हूँ, यहाँ 6 है और यहाँ 6 है तो 6 महीने तक 600, और यहाँ पे आपको 2 दिख रहा है तो यहाँ भी आपको 2 दिख रहा है तो 520 और 12 महीने तक, 6 महीने से 12 महीने तक, ऐसे भी याद कर सकते हो। मेरा याद करने का फंडा ये था कि भैया पहले 6 महीने में बच्चा सिर्फ माँ का दूध पी रहा है तो माँ को भी ज़्यादा कैलोरी खानी है, तो प्लस 600 किलो कैलोरी। उसके बाद माँ क्योंकि वीनिंग शुरू करा दी इसलिए बच्चा थोड़ा कम दूध पिएगा तो माँ भी थोड़ी कम कैलोरी खा सकती है, दैट इज़ एक्स्ट्रा 520 कैलोरी। क्योंकि कन्फ्यूजन यही होता है, 520 कहाँ और 600 कहाँ। प्रेग्नेंट लेडी में याद है हमने क्या कहा था कि भैया प्रेग्नेंट लेडी को एक्स्ट्रा कितने किलो कैलोरी चाहिए, 320 कही थी, ठीक है। तो ये याद रखना, एडिशनल कैलोरी रिक्वायरमेंट कितनी होती है लैक्टेटिंग मदर की पहले छः महीने में और बाद के छः महीने में, ओके। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको वाइवा में, एमसीक्यूज में पूछी जाती है। उसके बाद होता है आयरन फोलिक एसिड सप्लीमेंटेशन। तो ये तो वही है जो, जो हमने एएनसी में पढ़ा था, एएनसी में ही इनफैक्ट हमने पढ़ा था कि 600 मिलीग्राम एलिमेंटल आयरन और 500 microgram folic acid red colour की टैबलेट्स होती हैं, इनको डेली देना है। कब तक? डिलीवरी के 180 दिनों बाद तक, यानी कि डिलीवरी के 6 महीने बाद तक आपको उसको आयरन फोलिक एसिड टैबलेट्स देनी है। याद है हमने एएनसी में भी पढ़ा था कि भैया सेकेंड ट्राइमेस्टर के बाद से सीधा 180 दिन तक देना है, उसके बाद डिलीवरी के बाद भी 180 दिन तक देना है। तो ये वही है कि डिलीवरी के बाद भी 180 दिनों तक 600 मिलीग्राम एलिमेंटल आयरन और 500 मिलीग्राम फोलिक एसिड की जो रेड कलर की ये टैबलेट होती हैं उनको डेली 180 दिनों तक देना है, ओके। अब बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आती है, दैट इज़ फैमिली प्लानिंग. अब भाई बच्चा हो गया है, दो बच्चों के बीच में कितना गैप रखना है? एटलीस्ट 2 से 3 साल का गैप रखना है आपको दो बच्चों के बीच में, ठीक है। अब ये जो गैप रखना है उसके लिए कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड इस्तेमाल करेगी माँ, तो कौन सी कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड इस्तेमाल करना है इसकी जानकारी देना बहुत ज़रूरी है। उसके लिए आप नॉर्मली इंट्रायूट्राइन कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइसेस देते हो या फिर नॉन हार्मोनल कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइसेस देते हो।
कन्वेंशनल कॉन्ट्रासेप्टिव। अब ये कन्वेंशनल कॉन्ट्रासेप्टिव क्या होता है, ये हमने कॉन्ट्रासेप्टिव वाला जब चैप्टर का पढ़ा था तब हमने ये पढ़ा था कि भैया कन्वेंशनल कॉन्ट्रासेप्टिव वो होती हैं जो during the time of intercourse इस्तेमाल होती हैं, उनको कन्वेंशनल कॉन्ट्रासेप्टिव कहते हैं। और इनफैक्ट कॉन्ट्रासेप्टिव जब हमने पढ़ा था तो हमने कहा था कि भैया हार्मोनल कॉन्ट्रासेप्टिव हम प्रेफर नहीं करते हैं, खासकर जो कंबाइंड पिल्स होती हैं ना, कंबाइंड पिल्स में क्या होता है, कंबाइंड पिल्स में होता है ईस्ट्रोजन, और ईस्ट्रोजन जो है वो लैक्टेटिंग मदर के लिए ख़राब है क्योंकि ये premature cessation of breast milk करा देता है। उसके अलावा ईस्ट्रोजन जो है वो आपको ब्रेस्ट मिल्क में भी देखा जाता है हार्मोनल सिक्रेशन, इसीलिए ईस्ट्रोजन वाले कॉन्ट्रासेप्टिव हमको नहीं देने हैं क्योंकि premature cessation of breast milk करा देगा। उसके अलावा ब्रेस्ट मिल्क में इसका सिक्रेशन भी होगा, इसीलिए हम नहीं देते हैं। इसलिए कौन सी देते हैं, इंट्रायूटेराइन कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइसेस या conventional contraceptive, non hormonal conventional contraceptive हम प्रेफर करते हैं during first six month of delivery. याद रखना एक और भी है कि भैया लैक्टेटिंग एमेनोरिया हो रहा है तो भैया उसमें तो आप वैसे ही लैक्टेटिंग एमेनोरिया जो है वो एज अ कॉन्ट्रासेप्टिव काम करता है, हाँ, लेकिन आप पूरी तरह से रिलाई उस पर नहीं कर सकते, आपको कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड इस्तेमाल करनी ही होगी। समझ गए? इसीलिए आईयूडी या कन्वेंशनल नॉन हार्मोनल कॉन्ट्रासेप्टिव आपको पहले छः महीने में उसको प्रेफर करवाना है, ठीक है। अब अगर जो डिलीवरी हुई है जिस लेडी की, उसकी दो या दो से ज़्यादा बच्चे हो चुके हैं, यानी ये तीसरा या उससे ज़्यादा चौथे पाँचवें नंबर का बच्चा है, तो उनमें हम याद रखना कि ये जो डिलीवरी होती है ना, ये एटलीस्ट दो से तीन दिन तक तो इंस्टीट्यूशन में यानी कि अस्पताल में ही है, तो आपको उसको काउंसल करना है कि बस करो, कितनी क्या पूरी की पूरी सेना तैयार करोगे, अब तो भैया स्टेरिलाइजेशन ऑपरेशन कर लो। और ये फर्स्ट सेकेंड डे जो होता है डिलीवरी के, उसमें हम प्रेफर करते हैं कि भैया पोस्टपार्टम स्टेरिलाइजेशन करा दें। तो वाइवा में आपसे पूछ लिया जाता है पोस्टपार्टम स्टेरिलाइजेशन क्या होता है, तो पोस्टपार्टम स्टेरिलाइजेशन होता है कि अगर माँ के दो या उससे ज़्यादा बच्चे हैं तो हम उसको काउंसल करते हैं कि आप स्टेरिलाइजेशन ऑपरेशन करा लें और फिर सेकेंड डे ऑफ डिलीवरी आप कर भी सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया आपका फैमिली प्लानिंग सर्विसेज कि भाई कौन सी कॉन्ट्रासेप्टिव देनी है और पोस्टपार्टम स्टेरिलाइजेशन क्या होता है, ठीक। उसके अलावा याद है हमने कहा था कॉम्प्लिकेशंस से बचाना है हमको pnc केयर जब हम देते हैं तो वो कॉम्प्लिकेशंस कौन-कौन से होते हैं पोस्टपार्टल पीरियड में। कुछ इंपॉर्टेंट कॉम्प्लिकेशन है, प्यूपरल सेप्सिस, भाई इन्फेक्शन हो सकता है जेनिटल ट्रैक्ट का विद इन तीन वीक ऑफ डिलीवरी में अगर इन्फेक्शन हो जाए जेनिटल ट्रैक्ट का तो उसको कहते हैं प्यूपरल सेप्सिस, तो ये विद इन तीन वीक याद रखना।
उसके अलावा थ्रोम्बोफ्लेबाइटिस भी देखा गया है, ज़्यादातर जो वेरिकोस वेन वाला होते हैं उनमें हमको थ्रोम्बोफ्लेबाइटिस भी देखने मिलता है पोस्टनेटल पीरियड में एज अ कॉम्प्लिकेशन। और सबसे इम्पोर्टेंट है, वाइवा के लिए भी इम्पोर्टेंट है, सेकेंडरी हैमरेज। भैया अगर वेजाइनल ब्लीडिंग शुरू हो गई है डिलीवरी के छः घंटे बाद से लेके डिलीवरी के छः वीक के बीच में, तो उसको आप सेकेंडरी हैमरेज कहते हो। याद रखना, सेकेंडरी हैमरेज किसको कहते हैं? Six hour to six week of delivery के बीच में होने वाले हैमरेज को या वेजाइनल ब्लीडिंग को हम सेकेंडरी हैमरेज कहते हैं। वाइवा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक। तो तीन कॉम्प्लिकेशन तो मुख्यतः आपको याद रखने हैं पोस्टपार्टम पीरियड के, प्यूपरियल सेप्सिस, थ्रोम्बोफ्लेबाइटिस और सेकेंडरी हैमरेज, ठीक। तो ये तो हो गया पूरा आपका जो postnatalcare का केयर ऑफ द मदर वाला कंपोनेंट। थोड़ा सा हम केयर ऑफ द चाइल्ड वाला कंपोनेंट भी देख लेते हैं कि माँ की देखभाल तो आपने कर ली, बच्चे की भी थोड़ी सी देखभाल कर लो। तो बच्चे की देखभाल करने के लिए सबसे पहली चीज़ तो आयरन फोलिक एसिड सप्लीमेंटेशन हमको देना है। याद है वहाँ हम माँ को लाल कलर की टैबलेट दे रहे थे, यहाँ पे हम ना सिरप पिलाते हैं बच्चे को। तो छः महीने से छः साल तक के बच्चे को हम 20 मिलीग्राम एलिमेंटल आयरन और 100 माइक्रोग्राम फोलिक एसिड की जो सिरप होती है वो पिलाते हैं हफ्ते में दो बार। याद है वहाँ प्रेग्नेंट लेडी और लैक्टेटिंग मदर में हमने डेली दी थी, यहाँ पे बाई वीकली है। और वहाँ पे हमने 20 मिली, वहाँ पे 500 माइक्रोग्राम फोलिक एसिड था और 60 मिलीग्राम एलिमेंटल आयरन था, यहाँ पे 20 मिलीग्राम एलिमेंटल आयरन और 100 माइक्रोग्राम फोलिक एसिड है, ठीक। तो ये तो हो गया, आपने आयरन फोलिक एसिड सप्लीमेंटेशन दे दिया। उसके बाद ब्रेस्ट फीडिंग में दो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें याद रखनी है। पहली है exclusive breast feeding. Exclusive breast feeding का मतलब होता है पहले छः महीने में ब्रेस्ट मिल्क के अलावा और कुछ नहीं देना है बच्चे को, that is exclusive breast feeding. दूसरी चीज़, ठीक है छः महीने का हो गया बच्चा, उसके बाद आप वीनिंग करा सकते हो। जो अपने लोगों के घरों में फंक्शंस भी होते हैं, पासनी कहते हैं उसको, तो वीनिंग ही होता है वो कि जब माँ के दूध के अलावा बच्चे को कुछ खिलाना शुरू करते हैं, वो नहीं मामा लोग खीर खिलाते हैं, वो पासनी या वीनिंग ही होती है। तो जब बच्चा छः महीने का हो जाए तो ब्रेस्ट मिल्क के अलावा भी उसको प्रोटीन रिच सप्लीमेंट्री फूड्स आप दे सकते हो, जैसे कि गाय का दूध या भैंस का दूध आप दे सकते हो। उसके अलावा जो सब्जियां हैं उनको उबाल के मैश करके खिला सकते हो। इस टाइप की चीज़ें भी अब आप माँ के दूध के अलावा बच्चे को दे सकते हो। समझ गए? तो दैट इज़ वीनिंग. वीनिंग याद रखना वाइवा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो केयर ऑफ द चाइल्ड में आपको एटलीस्ट इतनी चीज़ें तो याद रखनी है कि iron folic acid supplementation, exclusive breast feeding और वीनिंग। ठीक, तो इतनी चीज़ें तो एटलीस्ट आपको postnatalcare में पता होनी चाहिए। अगर मैं बात करूं सवाल की, तो postnatalcare या pnc पे ना थ्योरी में आपको शॉर्ट नोट तो आ सकता है, तो याद रखिएगा। उसके अलावा वाइवा की बात करूं तो आपसे वाइवा में सीधा पूछ लिया जाता है ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं postnatalcare के, ये बता दो। उसके अलावा वाइवा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक भाई साहब कि एएनएम कितनी विजिट करेगी, और उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आशा की होम विजिट के बारे में बताओ। अगर होम डिलीवरी है तब, इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी में नॉर्मल डिलीवरी या वेजाइनल डिलीवरी है तब, और सिजेरियन सेक्शन है तब कितनी होम विजिट आशा करेगी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वाइवा का। उसके बाद वाइवा के लिए एक और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, that is extra calorie requirement कितनी होती है पोस्टनेटली या लैक्टेटिंग मदर में पहले छः महीने में और बाद के छः महीने में। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वाइवा का। फिर आयरन फोलिक एसिड सप्लीमेंटेशन पे तो वाइवा में पूछा ही जाता है, क्यों? क्योंकि आपकी प्रैक्टिकल वाइवा में टेबल में ही आयरन फोलिक एसिड टैबलेट रखी रहती है, तो स्पॉट्स में भी इंपॉर्टेंट है ये, और प्रैक्टिकल वाइवा के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है आपका आयरन फोलिक एसिड सप्लीमेंटेशन। उसके बाद फैमिली प्लानिंग में भी आपसे वाइवा में पूछा जाता है कि भैया अगर एक लैक्टेटिंग मदर है तो उसकी को कौन सी कॉन्ट्रासेप्टिव आप प्रेफर करोगे। और एक और चीज़ पोस्टपार्टम स्टेरिलाइजेशन भी आपसे कई बार वाइवा में पूछ लिया जाता है। फिर कॉम्प्लिकेशंस में ना आप सेकेंडरी हेमरेज, ये वाइवा में बहुत फेवरेट क्वेश्चन है एग्जामिनर का, भैया सेकेंडरी हेमरेज को डिफाइन कर दो, तो छः घंटे से छः हफ्ते के बीच वाला। उसके बाद वाइवा में आपसे पूछ लिया जाता है बच्चे को जो आप कितनी डोज देते हो आयरन फोलिक एसिड की और कैसे देते हो, टैबलेट देते हो कि सिरप देते हो, ये याद रखना। बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वाइवा का क्वेश्चन है। एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग क्या होती है और वीनिंग क्या होती है, तो ये भी आपको याद रखना है। ठीक, अगर मैं बात करूं एमसीक्यूज़ की, तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट हमारे नोट्स और स्लाइड्स में आपको मिलेंगे वो सभी पीजी एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज़ हैं। तो इस पे तो आपको कईयों बार एमसीक्यू आया है कि आशा की जो होम विजिट होती है वो कितनी होती हैं, अगर होम डिलीवरी हुई है तब, अगर इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी हुई है तब, और इनफैक्ट आगे जाके सिजेरियन सेक्शन हुआ है तो उस पर भी क्वेश्चन आपको आ सकता है।
उसके अलावा ये भी कई बार एमसीक्यूज मेरे को मिला है कि भैया एडिशनल कैलोरी रिक्वायरमेंट कितनी होती है लैक्टेटिंग मदर में पहले छः महीने में और बाद के छः महीने में। ठीक, तो इतनी चीज़ें हैं जो आपको postnatalcare या कहना चाहिए pnc में पता ही होनी चाहिए। Thank you.